नमस्कार। तो लोग कर रहे थे, सोच रहे थे कि कितने लोगों की रिपोर्टिंग हुई है अभी तक हरियाणा में, तो आपकी जानकारी के लिए इन्होंने सीट मैट्रिक्स डाल दिया है। और देखिए, और जैसा हम बात कर रहे थे इनफॉर्मली फॉर्मली, नॉट ओनली सरकारी, और मैं बार बार लोगों से कहता हूँ प्राइवेट कॉलेज में खास कर, देखिए सरकारी तो हमें मालूम है हरियाणा में वो कन्फ्यूजन चल रही है बॉन्ड को लेके, तो MBBS की हम बात करें तो पीजीएमएस रोहतक जैसे कॉलेज में 112 सीटें अभी तक खाली हैं। और याद कीजिए खाली स्टेट कोटा है, ऑल इंडिया कोटा की जो निकली हुई सीटें वो अलग है, मतलब ये लोगों को राउंड वन में लोकेट हुआ और लोगों ने नहीं लिया, 112 खाली। भगत फूल सिंह, शहीद हसन, हर जगह भर भर के सीटें खाली हैं, बॉन्ड का जो इशू चल रहा है और लोग बाहर चले गए। लेकिन उससे भी जो ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, देखिए सबको मालूम है सरकारी वाला, लेकिन जो 400 नंबर याद है जब राउंड वन का कट ऑफ आया, झज्जर, एनसी पानीपत सब 350 के ऊपर, और लोगों को लगा पता नहीं क्या हो गया। और मैं हमेशा भी समझाता हूँ कि जहाँ पर भी फ्री एग्जिट है, और शायद इस वीडियो से फिर वही साबित हो जाएगा, चाहे वो नॉर्थ के जितना भी हिमाचल था, अब आप देखिए सोलन जो फर्स्ट राउंड में 400 के ऊपर था, 230 पे मिल गई सीट जनरल कैटेगरी में मैनेजमेंट सीट। क्योंकि जहाँ पर दो ढाई हज़ार रुपये की बात होती है, सब लोग शौकिया भर देते हैं, अलॉटमेंट लेटर लेके खुश हो जाते हैं। और आदेश जैसे कॉलेज में भी देखिए 150 में से 134 सीटें खाली हैं, 134, ठीक है जी। एनसी मेडिकल कॉलेज 133 खाली हैं, झज्जर 138 खाली हैं, एसजीटी गुड़गांवा 129 खाली है, अल्फला भी 110 खाली है, और ये तो नया सरकारी आया है, तो बाकी सरकारी तरह खाली है। सो टोटल इतनी सारी सीटें अभी तक खाली हैं, 1620, मतलब एडमिशन ही नाम मात्र हुआ है। और सरकारी कंफ्यूजन हम जानते हैं, बट प्राइवेट में भी नहीं हुए। तो जो लोग घबरा रहे थे कट ऑफ देख के राउंड वन की, सर कितनी कट ऑफ गई एग्जैक्टली, मैं हमेशा ही कहता हूँ, मैं राउंड वन की कट ऑफ का कोई मायने ही नहीं है शायद पूरे हिंदुस्तान में उत्तर प्रदेश को छोड़ के, बिकॉज उत्तर प्रदेश में फर्स्ट राउंड फ्री एग्जिट नहीं होता। बाकी चाहे हिमाचल हो, चाहे पंजाब हो, चाहे राजस्थान हो, हम नॉर्थ की बात करें चाहे उत्तराखंड हो, हर जगह चूंकि फ्री एग्जिट होता है तो कट ऑफ का कोई, राउंड वन की कट ऑफ को एनालिसिस करने का कोई मायने नहीं होते, लोग मज़े में भरते हैं। इसका सबूत देखिए यही हो गया ना, सारी सीटें खाली पड़ी हैं। और जैसा लास्ट ईयर हुआ था, मेरी गट फील कहती है काफ़ी नीचे आएगा। और जिस तरह यूपी ने 141 पे भी सीट दे दी है इस साल, इट सीम्स कि लोगों में ना उतना उत्साह नहीं है महंगी सीट लेने का। वो लास्ट ईयर ज़्यादा था, क्योंकि लोगों को लग रहा था एनएमसी रूल आ जाएगा तो पता नहीं हमें सीट मिलेगी नहीं मिलेगी। लेकिन उत्तर प्रदेश के बाद मैं कह सकता हूँ कि इस बार जो भी मेडिकल का एस्पिरेंट है उसे सीट मिलने की पूरी संभावना, चाहे आपके कितने भी कम नंबर हो।
और कोई बड़ी बात नहीं है कि एक एसजीटी वगैरह ये सब अभी ढाई सौ से नीचे राउंड टू में अपने आप आ जाएंगे। और ये एनसी मेडिकल और वर्ल्ड मेडिकल तो 200 के नीचे ही ख़त्म होगी जब फाइनली सीटें लोग लेंगे, क्योंकि यूपी में, में भी काफ़ी हरियाणा के बच्चे ऑलरेडी जा चुके होंगे। देखिए, वरना जिसको सीट लेनी थी वो अभी तक ले लेता ना, 200 नंबर वाला, 250 नंबर वाला, पर लोगों ने रिपोर्ट नहीं करा, जिसको ये होता है कि मैंने हरियाणा में ही रहना है। तो काफ़ी सीटें खाली हैं, घबराइए मत, आपको आराम से मिल जाएगा। इस समय हम जानते हैं जो हरियाणा का शेड्यूल था उसके हिसाब से रजिस्ट्रेशन चल रहा है। और बार बार मैं बच्चों को समझाता हूँ जो ना BDS को लेके परेशान हो रहे होते हैं, तो BDS की तो हालत देखिए ये हो चुकी है कि जिस भी कॉलेज में आप हाथ रखेंगे वो आपको मिल जाएगा। सिर्फ एकमात्र ये सरकारी है, इसके अलावा सारे प्राइवेट हैं और कोई भी ऐसा नहीं है कि जो भाई ख़त्म होने वाला है, ख़त्म होने वाला है। तो ये तो जस्ट नीट क्वालिफाई में भी BDS मिल जाता है, अक्सर आपको अपने घर के पास मिल जाता है, आप ये मान के चलिए। जो सबसे बेस्ट कॉलेज है डीएवी यमुनानगर, उसका भी मामला टाइट हो चुका है। देखिए जहाँ पर आपको दिख रहा होता है इतनी सीटें खाली हैं, तो आप इमेजिन कीजिए कि वहाँ पर क्या सिचुएशन है, ठीक है। सो घबराइए मत, राउंड टू में हरियाणा में कट ऑफ बहुत गिरने की उम्मीद है। आपका दिन शुभ हो। और अभी भी कोई हमसे कंसल्ट करना चाहता है, संपर्क करना चाहता है, आप जानते ही हैं, 9643362320 पे कॉल कीजिए। आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।